प्यारे विद्यार्थियों आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर आज हम इस वीडियो को शुरू करते हैं इन प्रेणा दायक पंक्तियों के साथ यहां पर मैंने एक पेराग्राफ छोटा छोटा पेराग्राफ लिखा हुआ है पंक्तियां लिखी हुई है आज के दिन हम अपने भविश्य का निर्मान करते हैं इसको हैं पढ़िएगा आज के दिन आगे के सारे शमय के लिए हम पवित्रता अथवा पाप में से एक को चुनते हैं अब प्यारे विद्यार्थियो मैंने बहुत सारे वीडियोज आपको हिंदी हैंड राइटिंग सुधारने के दिये हैं और उन में से मेरा सजेशन है कि आप अगर सभी वीडियोज को नहीं देखते हैं आपके पास टाइम की कमी है तो सिर्फ तीन वीडियोज को देखिए उसमें से तेज लिखें सुन्दर लिखें भाग एक भाग दो और भाग तीन इन वीडियोज को देखने से महज दो और तीन घंटे के अंतरगत आपकी हैंड राइटिंग में परिवर्तन होना सुरू हो जाता है और अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो महज दो दिन के अंत कमेंड्स के रिजर्ट्स हैं जिन बच्चू ने जिन केंडिडेट्स ने अपनी हैंड राइटिंग सुधा दी है ठीक चलिए बात सुरू करते हैं आज के आप सोच रहे होंगे कि ये पंक्तियां जो है बड़ी अच्छी लिखी गई हैं और अच्छी राइटिंग में जूज हो गए हैं औसे अहतक वाला वीडियो जो बनाया है उसमें बताया है कि आ का उपर का भाग छोटा होता है और नीचे का भाग थोड़ा बड़ा होता है और इसका लास्ट एंड पोर्शन जो है उपर की तरफ मोड़ेंगे और पाया देंगे साइट से दोनु खड़े पाये बिल्कुल सीधे आएंगे और ओके सिर में कभी मात्रा कभी पंक्ती नहीं पड़ती है ठीक है ओके सिर में ओसे अहतक जितने भी ओसे संबंदित हैं आ है ठीक है ये आउ है अंग है अह है इनके सिर में कभी भी पंक्ती नहीं पड़ती है आप उन वीडियो को देख ल रहे हैं ये वाला पॉइंट है ठीक अगर आप इसको सही रखते हैं तो आपका ये पास्ट भी सही हो जाता है और ये फूचर भी यानि भूत भी यही है भॉश्य भी यही है कौन ये बर्तमान का पॉइंट अभी का समय ठीक अब मैं ऐसा करती हूँ इसको पूरा आपके सामन मैं रेज कर देती हूँ और फिर से मैं इनी पंक्तियों को ऐसे ही आपको लिख करके दिखाऊंगी प्यारे विद्यार्थियो अब मैं आपको आज लिख करके दिखाती हूँ ठीक है आज मैं वैसे ही लिखूंगी जैसे मैंने आपको पहले के पूरो में वीडियोज में पाये बिलकुल सीधे ये और जो बनाना भी मैंने सिखाया हुआ ऐसे किन भाग में जो पहले तिर्चा पाया देंगे फिर थोड़ा पीछे जाएंगे और ये खड़ा पाया बिलकुल सीधा अब इसको पूरा इसके सिर को छोड़ते हुए हम पूरा इसको ढग देंगे बन गय आज के दिन अब मैं फटाफट लिखती हुँ क्योंकि वीडियो का समय भी जादे बड़ा न हो और आपको इरिटेट ना करें ठीके आज के दिन और आपकी डिमांड थी कि मैं बिना पंक्तियूं वाले कौपी बिना रूल्ड कौपी में आपको सीधा लग करके भी दिखात हुँ दिखानाच‐ है मुझे और उसकी भी डिमांड आज पूरी हो गई है इसमें कोई भी पंक्ति नहीं है यह जो है मेरा प्लेन बोड है इसमें म liberty करके दिखा रहे हूं आज के दिन हम हम मैंने हो बनाना भी सिखाया हुआ है मौ बनाना भी सिखाया हुआ है वंक्या हम ठ ठीके फिर वही पौ बनाना सिखाया है नौ बनाना सिखाया है मात्रा लगानी मैंने एक मात्राओं का वीडियो और मात्राओं की डिमांड और है आपकी मैं मात्राओं का जल्दी वीडियो आपको फिर से दे दूंगी आज के दिन हम अपने भविश्य का निर्माल करते हैं है आपको कि कैसे हम भौश्य पढ़ते हैं अपने भौश्य तीके इस भौश्य को जो है भौश्य नहीं पढ़ेंगे इसको हम पढ़ेंगे भौश्य तीके थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा लेकिन आप सीख जाएंगे मैंने 100-100-100-300 में आपको अंतर करके भी बताने का ए बिल्कुल सरल है का निर्माण करते हैं निर्माण मात्रा थोड़ा सा बाईं की तरफ जुकी हुई निर्माण करते हैं इसको है नहीं पढ़ेंगे इसको है पढ़ेंगे ठीके और इनको आप मिला लीजिएगा वो ही पंक्तिया हैं जो मैंने आपके सामने इरेज की थी आपके सामने पूरा मिटा दिया था ठीके आप उन तीन वीडियोज को देखेंगे तो ऐसा ही और बिना रूल के जब आप लिखेंगे कहीं पर तो आपको साधे पेज में लिखना होता है तो आप आसानी से लिख पाएंगे प्यारे विद्यार्थियों वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट कीजिएगा अगर लिखावट से हिंदी और अंग्रेजी लिखावट से संबंधित कोई आपके मन में कोई भी संदे है तो प्रस्ण जरूर पूछिएगा आपकी समस्या का जरूर हल किया जाएगा अपना ध्यान रखिएगा जै हिंद जै भारत